दोस्तो नमस्कार आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक ट्रेन जो 73 साल से फिरी चलती है मतलब कि यात्रियों को उस पे चलने के लिए यात्रा करने के लिए कोई पैसा खर्चा करने के जरूत नहीं करने है को टिकट लेने की रोड नहीं है दोस्तो ये जो ट्रेन है है ये भाकरा नंगला-damp जो है उसको देखने के लिए चला गुए दो की यात्री जो है भारत के नागरी की जो है उस डैं को बनाने में कितना मेहनत लगा है भाकरा नंगला को को उन om लार्जेस्ट डैम इंडिया उसको जो भारत के नागरिक देखे और फिल करें कि हमारे पुर्बजों ने कितना मेहनत किया है उस डैम को बनाने में और दोस्तों यह जो ट्रेन है यह हिमाचल और पंजाब के बॉर्डर पे चलती है और यह दोस्तों यह ट्रेन जो है 1949 से चल रहा है फ्री अप कॉस्ट पतला यात्रियों के लिए चल रहा है जिसमें यात्रियों को कोई भी पैसा खर्चा करने की जरूत नहीं है ना कोई टिकट लेने के लिए होते हैं और दोस्तों इस ट्रेन की जो खासियत है यह जो ट्रेन है लकरी का बना हुआ है आप देख सकते हैं और यह दोस्तों 25 गाओं को कनेक्ट करता है और रोज कम से कम 300 लोग इस पर सफर करते हैं और दोस्तों इस डैम जो है इस बांध का जो खर्चा है यह भाकरा नंगला डैम जो ट्रस्ट है उसके द्वारा यह मैनेज किया जाता है और दोस्तों डेली जो है इस ट्रेन को चलाने में 50 लिटर डिजल की खफ़त होती है तो दोस्तों है आज के लिए इतना ही फिर हम आपसे मिलते हैं नय जहांकारियो के साथ ने रा यूटूब वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार हमारा यूटूब चैनल चैन पर शुब्ब्राइब करना न गूले फिर हम आपसे में आप से भाई है।